नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम शांति है। सच कहूं तो आज मैं जो कहानी आपको बताने वाली हूं वो मेरी नहीं है, मेरे घर मेरे परिवार की नहीं है, लेकिन एक औरत की है जिसे मैंने कभी नहीं देखा था। उस औरत का नाम शांता था और मेरी माँ ने मुझे बताया था कि उन्हीं के नाम से मेरा नाम शांति रखा गया है। हम महाराष्ट्र के रहने वाले हैं। माँ ने बताया था कि उस औरत के मरने के ठीक 6 महीने बाद मेरा जन्म हुआ था, मतलब ठीक उसी तारीख को जिस तारीख को उनकी मौत हुई थी। और शायद इसलिए माँ ने मेरा नाम शांति रखा है। पर कभी कभी माँ ये भी कहती है कि वो मेरी दूसरी माँ है। मैंने शांति माँ को कभी देखा नहीं था क्योंकि मेरे जन्म से पहले ही उनका देहांत हो गया था। लेकिन मैंने मेरी माँ से उनके बारे में सुना था, सिर्फ उनके बारे में ही नहीं बल्कि उनकी मुलाकात के बारे में। माँ ने मुझे बताया था कि उनकी मुलाकात बस कुछ चंद घंटों की थी, लेकिन उन चंद घंटों ने ही उन्हें जीने की हिम्मत दी थी। उनका वो मकान और उनकी मौत के लिए जिम्मेदार वो कुआं आज है भी या नहीं पता नहीं, पर बचपन में मेरी माँ मुझे ये बताती थी कि वो कुआं आज भी वही है, उसी घर के पीछे जर्जर हालत में। मैंने आज तक भूत पिशाच ऐसी बातों पर कभी यकीन नहीं किया है, पर माँ ने मुझे उनके बारे में जो भी बताया था उन बातों पर मुझे कहीं ना कहीं यकीन है। इसलिए मैंने माँ के सुनाए हुए किस्सों को कहानी का रूप दिया है। तो अब मैं शांति माँ की कहानी उन्हीं के जुबानी सुनाती हूँ। मेरा नाम शांता है। मैं ज्यादा पढ़ी लिखी तो नहीं हूँ, पर इनके मुंह से एक दो बार सुना था कि साल 1983 में हमारी शादी हुई थी। शादी के बस कुछ दिन बाद ही मैंने उसे देखा था। उस काली अंधेरी रात में पेड़ों के पीछे छुपकर शायद वो मुझे ही देख रहा था और उसके बाद वो सिलसिला बढ़ता ही चला गया। शुरू से बताऊं तो मेरे पति थोड़े गुस्सैल स्वभाव के थे। उनके साथ मेरी शादी मेरी मर्जी से नहीं हुई थी। अब वो वक्त ही ऐसा था कि हम लड़कियों की मर्जी को कहाँ पूछा जाता था। घर वालों का मन किया उसके साथ शादी करवा दी जाती थी। मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था। सच बताऊं तो मेरी उम्र खुद मुझे ही पता नहीं थी, क्योंकि मैं कभी स्कूल ही नहीं गई थी, इसलिए आंकड़े मुझे समझ नहीं आते थे। पर शादी में लोगों को यह कहते सुना था कि मेरी उम्र शादी के लिए अभी कच्ची है। तो दूसरी तरफ मेरे पति मुझसे बहुत ज्यादा बड़े थे। उन्हें देखने भर से ही पता चलता था। उनकी बड़ी बड़ी सफेद मूछें, सर के आधे बाल सफेद हो चुके थे।
लेकिन कद में मुझसे बहुत ऊंचे हट्टे कट्टे थे, खानदानी लग रहे थे। मेरी शादी के कुछ दिनों बाद ही मुझे पता चला कि मैं उनकी दूसरी बीवी हूं। हमारी शादी से कुछ दिन पहले ही उनकी पहली पत्नी का देहांत हुआ था। कब, कैसे, कहां कोई नहीं जानता था, या फिर सब मुझसे उस हकीकत को छुपा रहे थे। बस इतना बताया गया था कि मेरे होने वाले पति बहुत पैसे वाले हैं, घर में किसी चीज की कोई कमी नहीं है, बड़ा सा मकान है, गाड़ियां हैं और वो किसी बड़ी सी फैक्ट्री के मालिक है। बस एक पैर से थोड़े लंगड़ा के चलते हैं, बाकी चिंता की कोई बात नहीं। और बस इन्हीं बातों को ध्यान में रखकर मेरी शादी कर दी गई थी। शादी के सिर्फ एक हफ्ते बाद की बात है। मेरे पति रघुनाथ उस दिन काम से घर लौटे नहीं थे। ज्यादातर वो अंधेरा होने से पहले ही घर आ जाते थे, लेकिन उस दिन अंधेरा होकर भी काफी वक्त गुजर चुका था। मेरे पति ने मुझे साफ साफ हिदायत दी थी कि अंधेरा होने के बाद कुएं की तरफ बिल्कुल भी नहीं जाना है, पर न जाने कैसे मैं उसी दिन शाम होने से पहले कुएं से पानी भरना भूल गई और अंधेरा होने के बाद मुझे याद आया कि घर में एक बूंद भी पानी नहीं है। मेरे पति बहुत गुस्सैल स्वभाव के थे। वो मुझसे ज्यादा बात भी नहीं करते थे। मुझसे ही क्या, वो किसी से भी ज्यादा बात नहीं करते थे। वो क्या काम करते थे, कहाँ जाते थे, ये तक मुझे पता नहीं था। उनकी डांट न खानी पड़े इसलिए मैं उस दिन बिना कुछ सोचे घर के पीछे उस कुएं पर पानी भरने चली गई। उनके घर के पीछे पेड़ों का एक बड़ा सा बागान था, जिसमें खजूर, नारियल, सुपारी और आम के बड़े बड़े पेड़ थे और उनके बीच में था वो कुआं, जहां मुझे उन बड़े पेड़ों के बीच से अंधेरे से होते हुए जाना था। मैंने वहां जाकर जल्दी जल्दी में कलसे में पानी भर लिया, पर जैसे ही मैंने कलसी को उठाया मुझे कुएं के अंदर से पानी की आवाज सुनाई दी, जैसे कोई पानी पर तैर रहा हो। मैंने नीचे झुककर देखा तो लगा कि कोई अजीब जानवर जैसी कोई चीज पानी से बाहर निकलकर आ रही है। वो देख मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैं पीछे मुड़कर सुन्न सी खड़ी हो गई। डर के मारे मेरे पैर भी वहीं जम गए। तभी मुझे पेड़ों के बीच से तेज हलचल की आवाज सुनाई पड़ी। मैंने बिना अपना सर घुमाए तिरछी नजर से अपने दाएं बाएं देखने की कोशिश की, पर मेरी नजर का जो दायरा था उसमें मुझे कुछ भी दिखाई नहीं दिया। फिर मैंने धीरे से एक कदम आगे बढ़ाया। जैसे ही मेरा वो एक कदम आगे बढ़ा, मुझे पीछे भी वैसे ही कदमों की आहट सुनाई दी। उस आहट को सुनकर मेरी तो जान ही निकल गई और मैं बिना देरी किए तेजी से घर की तरफ भागने लगी।
पर जितनी तेजी से मैं आगे भाग रही थी उसी तेजी से कोई मेरी ओर दौड़ कर आ रहा था। जैसे ही मैं दरवाजे के करीब पहुंची वो आवाज भी आनी बंद हो गई। मैं झट से दरवाजों को धक्का देकर घर के अंदर चली गई और कलसी को वहीं नीचे रखकर दरवाजा बंद करने के लिए पीछे मुड़ गई। उसी वक्त दरवाजा लगाने से बस कुछ पल पहले मैंने उन दो चमकती हुई आंखों को देखा था। एक पेड़ के पीछे छुपकर वो मुझे देख रही थी। वहां जो कुछ भी था उसने पेड़ के पीछे से छुपकर मुझे देखा और फिर वहीं छुप गया। वो क्या चीज थी मुझे कुछ पता नहीं चला। मुझे अंदर से बहुत लग रहा था कि मैं उन्हें ये सब बताऊं कि मैंने आज किसी अजीब सी चीज को देखा था, लेकिन उन्हें कुछ बताने की मेरी हिम्मत नहीं हुई कि अंधेरा होने के बाद मैं वहां गई थी। अगर मैं उन्हें ऐसा कुछ बताती तो वो मुझे ही डांटते या शायद मारते भी। इसलिए उस रात मैंने अपने पति को कुछ भी नहीं बताया। लेकिन उसके दूसरे ही दिन मुझे फिर से वही सब महसूस हुआ। दूसरे दिन रात में जब मैंने बचा हुआ झूठा खाना फेंकने के लिए पीछे का दरवाजा खोला, तब मुझे फिर से वही दो आंखें दिखाई दी और मैंने झट से दरवाजा बंद कर लिया। उस दिन के बाद से मेरी फिर उस अंधेरे में कहीं बाहर जाने की हिम्मत नहीं हुई और ना ही अंधेरा होने के बाद मैं कभी उस कुएं की तरफ गई थी। लेकिन एक रात मेरे पति ने ही मुझे उस कुएं के पास जाने के लिए कहा, और वो भी बीच रात। उस दिन वो हमेशा की तरह अंधेरा होने से पहले ही घर आ गए थे और आते ही हाथ मुंह धोकर अपने कमरे में जाकर किसी तरह की पूजा के लिए बैठ गए। उनके और मेरे बीच ज्यादा कभी बात नहीं होती थी, इसलिए वो क्या करते थे, क्यों करते थे, ये पूछने की मैंने कभी हिम्मत नहीं की। उस दिन घर आने के बाद उन्होंने मुझे 8 से 10 लोगों का खाना बनाने के लिए कहा। मुझे लगा कि शायद कोई मेहमान आने वाले होंगे। मैंने जल्दी जल्दी में खाना बनाना शुरू किया। खाना बनाकर पूरा हो गया, लेकिन वो अब भी अपने कमरे में पूजा के लिए बैठे हुए थे। मैं दो बार उनके कमरे के पास गई, पर न जाने उन्हें कैसे पता चल जाता था। वो मेरी तरफ बिना देखे ही हाथ से मुझे बाहर जाने का इशारा कर देते। वो किस भगवान की पूजा कर रहे थे मुझे कुछ पता नहीं था, क्योंकि उन्होंने बिना इजाजत उनके कमरे में आने से मना किया था। और जब वो घर नहीं होते थे तब उनके सारे भगवान एक अलमारी में बंद रहते थे। आखिरकार उनकी राह देखते देखते कब मेरी आंख लग गई मुझे भी पता नहीं चला।
जब मैं नींद में थी तब वो मुझे जगाने के लिए मेरे कमरे में आ गए। नींद खुलते ही पहले तो मैं उनका रूप देखकर ही डर गई। उनकी बड़ी बड़ी लाल आंखें, माथे पर और बदन पर हर तरफ किसी तरह की राख भस्म लगा हुआ था और ऊपर से उनका पूरा चेहरा पसीने से सना हुआ था। उन्होंने मुझे जगाते हुए मेरे सामने खाने से भरी हुई एक थाली रख दी। मुझे लगा कि वो मेरे लिए खाना लेकर आए हैं। वो देख पहली बार मेरे चेहरे पर खुशी छाई थी, पर तभी उन्होंने कहा, जाकर इसे कुएं के पास रखाओ। मैं पहले ही उन्हें देखकर घबराई हुई थी। ऊपर से उनकी वो कुएं पर जाने की बात सुनकर मैं और भी डर गई। ऐसा लगा कि मेरे शरीर के अंदर जो भी ताकत थी वो भी निकल गई हो। मैं सुन्न हो गई थी। नींद से अचानक जागने की वजह से मुझे कुछ समझ नहीं आया और मैं कुछ देर वैसे ही बैठी रही। उन्होंने अपनी हाथों की उंगलियों को मरोड़ते हुए अपने बड़े भारी भरकम हाथ से मेरी कलाई को ताकत से दबाया और फिर दबी हुई आवाज में कहा, ऐकू येत नाही का? एवढी गाढ झोप आलीये का? कमरेत लात बसली म्हणजे कळेल। उनके कहने का मतलब था, सुनाई नहीं देता क्या? इतनी गहरी नींद में हो, कमर में लात पड़ेगी तो सब समझ में आ जाएगा। उनके वो रूखे और गुस्सैल शब्द सुनकर मैं होश में आ गई और तब मैंने अपनी आंखें खोलकर ठीक से थाली की तरफ देखा। वो एक बहुत बड़ी थाली थी। करीबन 8 से 10 लोगों का खाना उस एक ही थाली में परोसा गया था। मैंने पूरी ताकत से उस थाली को अपने हाथों में उठाया, लेकिन मुझे बहुत ही अजीब लग रहा था। मेरे अंदर घर से बाहर जाने का बिल्कुल भी साहस नहीं था, लेकिन उनकी मर्जी के आगे मैं बेबस थी। आखिरकार मैं उस बड़ी सी थाली को लेकर बाहर चली गई। वो दरवाजे के पास लालटेन लिए खड़े थे। पीछे से आती लालटेन की रोशनी से मेरी लंबी परछाई उस कुएं तक फैल रही थी। मैंने दोनों आंखों को कसकर बंद कर लिया और एक एक कदम कुएं की तरफ चलने लगी। कुछ कदम चलने के बाद मैंने धीरे से आंख खोल कर देखा, लेकिन अब भी मैं कुएं से कुछ 15-20 कदम दूर थी। मैंने फिर से आंखें बंद कर ली। कुएं के अंदर से पानी की हलचल मुझे साफ साफ सुनाई दे रही थी। कुछ कदम आगे जाने के बाद मैंने थाली को नीचे रख दिया और पलटकर तेजी से घर की तरफ चलने लगी। तब मुझे कुएं के अंदर से पानी के हिलकोरे की आवाजें सुनाई पड़ी, जैसे कोई चीज पानी से बाहर निकल आई हो। मैं और तेजी से घर के अंदर चली गई और सीधे अपने कमरे में जाकर रोने लगी। मैं जानती थी कि मेरे रोने से उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। मेरे कमरे का दरवाजा बंद था, लेकिन दरवाजे के नीचे से आती लालटेन की रोशनी से मुझे पता चल रहा था कि वो अब भी दरवाजे के पास ही खड़े हैं, किसी चीज का इंतजार कर रहे हैं।
पता नहीं रात कब वो अपने कमरे में चले गए, पर उनके उस दिन के व्यवहार से मुझे काफी बुरा लगा। उस रात मेरे मन में कई सवाल उठ रहे थे कि आखिर वो क्या चीज थी जिसे मैंने दो बार देखा था, वो किस चीज की पूजा कर रहे थे और आज बीच रात किसके लिए खाना रखवाया गया था। ये सब कुछ सोचते हुए ही मेरी आंख लग गई। अगले दिन सुबह जब मेरी आंख खुली तो देखा कि वो कब के चले गए थे। दिन भर मेरे दिमाग में एक ही बात चलती रही, वो सब क्या था? यहां सब कुछ हमेशा इतना शांत क्यों रहता है? इनके घर के आसपास कोई भी क्यों नहीं आता? कोई मेहमान नहीं, कोई दोस्त नहीं। बड़ा घर है, गाड़ियां हैं, पर नौकर एक भी नहीं। बाहर से यह सब कुछ जितना बड़ा दिखाई दे रहा था, अंदर से उससे ज्यादा खोखला था। मुझे इतना तो पता था कि गांव में कहीं पर उनका एक बड़ा भाई रहता है, लेकिन इतने दिनों में न कभी वो यहां आए थे और न ही उनके बीवी बच्चे। कुछ तो अजीब बात थी इस जगह में। सवालों के जवाब जानने की इच्छा तो थी, लेकिन मैं करती भी तो क्या करती। मुझे बिना पूछे घर से बाहर जाने तक की इजाजत नहीं थी और इस बारे में उनसे पूछने की मुझमें हिम्मत भी नहीं थी। एक दिन सुबह उनके घर से बाहर जाने के बाद मैं कपड़े धोने के लिए कुएं से पानी लाने चली गई। आसपास देखकर एक नजर तसल्ली कर ली और फिर बाल्टी को कुएं में डाल दिया। न जाने कैसे आज पानी बहुत नीचे था, बहुत गहरा था। बाल्टी ने पानी में गोता लगाया तो मैंने उसे ऊपर खींचना शुरू किया, पर मुझसे वो बाल्टी खींचे नहीं जा रही थी। बहुत ताकत लगाने के बाद भी बाल्टी थोड़ी भी ऊपर नहीं आई। ऐसा लगा शायद मेरी जगह कोई पहलवान भी होता तो भी वो उस बाल्टी को खींच न पाता, इतनी भारी लग रही थी वो। फिर अगले ही पल में धड़ाम से नीचे गिर पड़ी। ताकत लगाने की वजह से मेरी धड़कन तेज हो गई थी। मैंने उठकर कुएं में झांक कर देखा तो बाल्टी पानी पर तैर रही थी और उसकी रस्सी टूट चुकी थी। मुझे गुस्सा तो बहुत आया था, लेकिन नीचे जाने के सिवाय अब मेरे पास और कोई चारा भी नहीं था। कुएं के अंदर से पत्थरों से बनी हुई सीढ़ियां थी। कोई सीढ़ी बहुत नजदीक तो कोई बहुत ज्यादा दूर थी। मैं धीरे धीरे पत्थरों का सहारा लेते हुए उन सूखी सीढ़ियों से नीचे उतरने लगी। बाल्टी कुएं में बीचों बीच पानी पर तैर रही थी। उसे निकाल पाना मेरे लिए मुश्किल था, इसलिए मैं कलसे में पानी भरने के लिए नीचे झुकी।
जाओ यहाँ से।
जैसे ही मैं नीचे झुकी, मुझे लगा कि मेरे पीछे सीढ़ी के पत्थर पर कोई बैठा है।
मैंने पीछे मुड़कर देखा तो वहां कोई नहीं था। तो मैं फिर से नीचे झुकी
चले जाओ,
और फिर मुझे वही एहसास हुआ, लगा कि वहां जरूर कोई है। मैंने फिर एक बार मुड़कर देखा, पर सीढ़ी खाली थी, वहां कोई नहीं था। मैंने फिर तेजी से कलसी को पानी में डुबोया। इस बार जब मैं नीचे झुकी तो मुझे आंखों के किनारे से कोई दिखाई दिया, एक काली सी परछाई। मैं आधी अधूरी पानी से भरी कलसी लेकर झट से खड़ी हो गई, पर फिर से वहां कोई नहीं था। मैं काफी डरी हुई थी। फिर जैसे ही मैं पत्थरों से बनी वो सीढ़ियां चढ़ने लगी, मुझे एक आवाज सुनाई दी, एक फुसफुसाहट सी भरी आवाज।
चले जाओ यहाँ से, चले जाओ, वो तुम्हें भी खा जाएगा। चले जाओ,
वो आवाजें बार बार मेरे कानों में गूंज रही थी। कोई परछाई मेरे सामने बार बार उभर रही थी और मिट रही थी। मुझे ऐसे लग रहा था जैसे मुझे चक्कर आ रहा हो। आसपास का सब कुछ घूमने लगा था। पता नहीं किस हिम्मत से मैं वापस ऊपर आ पहुंची थी। मेरी सांसें हद से ज्यादा तेज चल रही थी। हालत ऐसी थी कि जैसे मुझ में जरा सी भी जान न बची हो। मेरा शरीर बहुत ज्यादा थका हुआ लग रहा था। ऊपर जाते ही मैंने उस कलसी को नीचे रख दिया और अपने आप को खींचते हुए और पूरी ताकत से अपने पैरों को उठाते हुए भारी कदमों के साथ घर की तरफ चलने लगी। मैंने क्या देखा था, मेरे साथ क्या हो रहा था, मुझे कुछ भी पता नहीं था। आगे चलते चलते मेरा सर किसी चीज से टकरा गया। पेड़ की टहनी थी वो शायद। मैंने टहनी का सहारा लेना चाहा, लेकिन उसे छूते ही मुझे अजीब सा एहसास हुआ। मेरे अंदर एक बिजली सी दौड़ गई। मैंने किसी तरह अपना सर उठाकर देखा तो वहां एक लाश झूल रही थी और मैंने जिसे टहनी समझकर पकड़ रखा था वो टहनी नहीं थी, बल्कि उसका पैर था। मैं पूरी तरह से बेहाल थी। मेरा पूरा बदन बहुत जोरों से कांपने लगा था। मेरे आसपास का सब कुछ बहुत तेजी से गोल गोल घूम रहा था। सब कुछ धुंधला पड़ता चला गया और फिर मैं नीचे जमीन पर गिर पड़ी। उसी के साथ फिर से वो आवाज मेरे कानों में गूंजने लगी।
चले जाओ यहाँ से, यहाँ से, चले जाओ, चले जाओ, चले जाओ, चले जाओ।
होश खोने से पहले मैंने देखा कि वो पेड़ से लटकती हुई लाश मुझे वहां से जाने को कह रही थी। उसके बाद पता नहीं वहां क्या हुआ। जब मुझे होश आया तो दोपहर की तेज धूप से मेरे चेहरे पर जलन हो रही थी। मैं उठकर बैठ गई। पूरा बदन पसीने से भीग चुका था और मेरे करीब पानी से भरी हुई वही कलसी थी। सामने कुएं पर बाल्टी लटक रही थी और उसकी रस्सी भी पहले जैसी ही ठीक थी।
वो सब कुछ देखकर मुझे याद आ गया कि बेहोश होने से पहले मेरे साथ क्या हुआ था। मैंने किसी तरह उस कलसी को उठाया और सीधे घर के अंदर चली गई। मैं बहुत चाहती थी कि मैं उन्हें यह सब बताऊं कि यहां क्या क्या अजीब अजीब सी चीजें हो रही है, पर समझ नहीं आ रहा था, क्योंकि वो खुद कभी इतना अजीब बर्ताव करते थे कि उन्हें बताने से भी डर लगता था। उस शाम वो घर आए तो थोड़े बीमार थे। मैं एक दो बार उनके कमरे के पास चली गई, लेकिन उन्हें बताने की हिम्मत न जुटा पाई। वो बस अपने खाट पर लेटे रहे। मैं अंदर जाकर झुककर देखना चाह रही थी कि वो किस चीज की पूजा करते हैं, पर वहां बाहर कुछ भी नहीं था। हमेशा की तरह सब कुछ अलमारी में बंद था। मैं चुपचाप उनके कमरे से बाहर चली गई। उनके उस अजीब से व्यवहार की अब आदत हो चुकी थी। मैंने हम दोनों के लिए खाना बना लिया, लेकिन वो नहीं आए, इसलिए मैं भी बिना खाना खाए अपने कमरे में सोने चली गई। उसके बाद उन्होंने खाना खाया भी या नहीं पता नहीं, बस इतना जानती थी कि वो अपने कमरे में पड़े हुए हैं। वहां होने वाली अजीब चीजों के चलते मैं ठीक से सो नहीं पा रही थी। थोड़ी सी आहट से भी मेरी नींद खुल जाती थी। तब भी मैं आधी नींद में थी जब बीच रात धप धप की आवाज से मेरी नींद खुल गई। कोई दरवाजे को धीमे से बजा रहा था। वो आवाज मैंने कई बार सुनी। तब मुझे याद आया कि शायद मैं पीछे का दरवाजा बंद करना भूल गई हूं, और वो सोचकर मेरा बदन सिहर उठा। कहीं वो खौफनाक चीज तो नहीं अंदर आ गई। और ये सोचकर मैं अपने बिस्तर में उठकर बैठ गई। जैसे ही मैं उठी मुझे दरवाजा खुलने की आवाज सुनाई दी। डर के मारे मैं फिर से नीचे बैठ गई। क्या करूं कुछ समझ नहीं आ रहा था। कमरे से बाहर जाने तक से मुझे डर लग रहा था। आखिरकार मैं उठकर खड़ी हो गई, ये सोचकर कि मेरे पति के कमरे का दरवाजा भी खुला होगा और अगर कोई अनजान चीज घर में घुस आई तो हमारे लिए वो ठीक नहीं होगा। मैंने पहले मेरे कमरे के दरवाजे से बाहर झांक कर देखा। बाहर अंधेरे के सिवाय कुछ भी नहीं था। मैंने लालटेन जलाई और दरवाजे के पास चली गई। मैं दरवाजा लगाती तभी मुझे एक अजीब से खिसखिसाने की आवाज सुनाई दी। मैंने गौर से आंखों को बारीक करते हुए सामने उस काले घने अंधेरे की ओर देखा। मुझे फिर से वो दो आंखें दिखाई दी, दो लाल चमकती हुई आंखें। मगर पिछली बार जब देखा था तब तो वो सफेद थी और इस बार वो लाल दिखाई दे रही थी। मेरे पति घर में होने की वजह से इस बार मैंने थोड़ा गुस्से में ही उस परछाई को आवाज दी, कौन है? कौन है वहां? मेरी आवाज सुनते ही वो चमकती हुई आंखें किसी पेड़ के पीछे छुप गई। मैं दरवाजा लगा पाती तभी किसी ने पीछे से मेरे कंधे पर हाथ रख दिया।
मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मुझे जोर का झटका सा लगा और मैं दीवार से सटकर खड़ी हो गई। मैं इतना डर गई थी कि कुछ पलों में ही मेरी सांस फूल गई। पर जब मैंने देखा कि पीछे मेरे पति खड़े हैं, तब मैं धीरे धीरे शांत हो गई। हमेशा की तरह शांत और गंभीर आवाज में उन्होंने मुझसे पूछा, क्या हुआ? तुम यहां क्या कर रही हो? मैंने डरते हुए उन्हें जवाब दिया, कुछ नहीं, बस लगा कि कोई है वहां। अभी कुछ देर पहले कोई दरवाजे पर बार बार दस्तक दे रहा था, इसलिए मैं बस देखने चली आई थी। मेरी बात को काटते हुए उन्होंने कहा, ठीक है, अभी के अभी अपने कमरे में जाओ और अंदर से दरवाजा बंद कर लेना। मैं अपने सर को हाँ में हिलाते हुए चुपचाप अपने कमरे के अंदर चली गई और कमरे का दरवाजा लगा लिया। असल में मैंने पूरा दरवाजा नहीं लगाया था, बस दरवाजा पूरा बंद करने का नाटक किया था। मैं एक दरार से देख पा रही थी कि वो अब भी वहीं खड़े थे। उन्होंने अपने आसपास देखते हुए किसी बात की तसल्ली की और फिर अपने घुटनों के बल नीचे बैठ गए। लेकिन उस वक्त उनकी एक बात को देखकर मैं बहुत ज्यादा चौंक गई, इतना कि मुझे मेरी आंखों पर विश्वास ही नहीं हो रहा था। नीचे बैठते वक्त उन्होंने घुटने से नीचे की अपनी एक टांग निकालकर बाजू में रख दी। उनकी एक टांग नकली थी, लकड़ी की थी। मुझे बिल्कुल भी विश्वास नहीं हो रहा था कि मैं ये क्या देख रही हूं। इतने दिन हो गए पर मुझे ये तक पता नहीं था कि उनकी एक टांग नकली है। मैंने आगे देखा तो वो घुटनों के बल बैठकर अपने सर को झुकाए और अपने दोनों हाथों को हवा में ऊपर उठाए किसी से माफी मांग रहे थे, रो रहे थे, किसी ताकत के सामने गिड़गिड़ा रहे थे। मेरे लिए वो सब कुछ किसी सदमे से कम नहीं था। वो सब देखकर मेरा भी दिमाग चकरा गया। वहां सब कुछ क्या हो रहा था? वो किससे माफी मांग रहे थे? कौन थी वो परछाई जिसे मैंने कुएं के अंदर देखा था? किसकी थी वो लाश जो पेड़ से लटक रही थी? वो क्या चीज है जिसकी आंखें मुझे बार बार दिखाई दे रही है? और वो हर हफ्ते किस भगवान की पूजा करते हैं? उनकी टूटी हुई टांग के बारे में मुझे किसी ने क्यों नहीं बताया? सवाल पर सवाल उठ रहे थे, पर एक का भी जवाब मेरे पास नहीं था। जो थे वो बस सवाल थे। फिर कुछ देर बाद वो दीवार के सहारे से खड़े हो गए। अपनी एक टांग को लगाकर दरवाजा बंद कर अपने कमरे में चले गए और मैं अपने अंदर सारे सवालों को लिए उस रात के गुजरने का इंतजार करने लगी। उस रात मैंने बहुत सोचा कि अगले दिन मैं उनसे पूछ कर रहूंगी कि यहां सब क्या हो रहा है, जो मुझे दिखाई दे रहा है वो क्या है। लेकिन अगले दिन उठते ही वो एक सलिया लेकर कुएं के पास चले गए। मैं उनसे नजर चुराकर सब देख रही थी कि वो क्या कर रहे हैं।
कुएं के पास जाकर उन्होंने उस सलिए को जमीन में गाड़ दिया और एक बड़ा सा पत्थर लेकर ऊपर से मारते हुए उसे अंदर तक धंसा दिया। मैं तब सुबह का खाना बना रही थी, लेकिन खाना खाने से पहले ही वो घर से बाहर चले गए। क्या करूं कुछ समझ नहीं आ रहा था। दिन भर मैं यही सोचती रही कि अब ये क्या करने वाले हैं भगवान ही जाने। उसी दिन शाम को वो एक बकरे को लेकर घर वापस आ गए। बकरे को देख मैं बहुत खुश हो गई थी। लगा कि कहीं ना कहीं उसे संभालने में मेरा थोड़ा बहुत वक्त निकल जाएगा, उसका ध्यान रखने में मेरा मन लगा रहेगा। पर आते ही उन्होंने उस बकरे को कुएं के पास ले जाकर उस लोहे के सलिए से बांध दिया। मैं तो हैरान होकर बस देखती रही। मुझे कहीं ना कहीं अंदर से ऐसा लग रहा था कि इनका इरादा कुछ ठीक नहीं है, लेकिन हमेशा की तरह मैं चुप थी। वो अंदर आए और हर हफ्ते की तरह अपने कमरे में एक कोने में जाकर अलमारी के सामने बैठ गए। उस अलमारी में क्या था मुझे कभी कुछ दिखाई नहीं दिया। पूजा होने के बाद हम दोनों ने साथ में खाना खाया। वो हर निवाले को निगलते हुए मुझे घूर रहे थे। उनकी नजर ऐसी तेज थी कि मैं उनसे नजर नहीं मिला पा रही थी। खाना खाकर हाथ धोकर वो सीधे अपने कमरे में चले गए। उस रात भी मुझे बिल्कुल भी नींद नहीं आई। मैं बस ये सोच रही थी कि उन्होंने ऐसा क्यों किया होगा, उस बकरे को कुएं के पास क्यों बांध कर रखा होगा। उसे लाने के बाद से न उसे खाना दिया था और न ही पानी। न जाने कब से वो भूखा प्यासा होगा। मैं ये सब कुछ सोच रही थी कि तभी एक अजीब सी आवाज सुनाई दी। उसी के साथ उस बकरे की चीखने की, चिल्लाने की आवाज उस शांत माहौल में गूंज उठी। मैं उस आवाज को सुनकर उठकर बैठ गई। लगा कि शायद उसे भूख लगी होगी, इसलिए वो आवाज कर रहा होगा। पर अगले ही पल उसकी अजीब से चिल्लाने की आवाज सुनकर मुझे समझ आ गया कि ये आवाज भूख लगने की नहीं, बल्कि किसी की भूख मिटने की आवाज है। ये डर की आवाज है, ये मौत की आवाज है। उसके बाद कुछ पल में ही सब कुछ पहले जैसे ही शांत हो गया, एकदम शांत। पता नहीं वहां क्या हुआ था, पर इस घटना को सुनकर जो आपके मन में चल रहा है वही उस वक्त मेरे मन में चल रहा था। सुबह होते ही मैं मेरे पति के जागने से पहले ही उस कुएं के पास चली गई, पर वहां वो बकरा नहीं था, बस एक टूटी रस्सी थी और रस्सी को लगा हुआ खून था। उसके होने का वहां पर कोई भी निशान नहीं था। मैं जब पीछे मुड़ी तो देखा कि मेरे पति घर के दरवाजे के बीचों बीच खड़े थे। उसी शांत और गंभीर आंखों से वो मुझे घूर रहे थे। वहां क्या हुआ होगा वो सोचकर ही मुझे रोना आ गया और मैं दौड़कर ही अपने कमरे में चली गई।
उस दिन मैंने ठान लिया कि इस पूरी बात का पता लगाकर ही रहूंगी, क्योंकि एक के बाद एक बस सवाल उभरते जा रहे थे, लेकिन न किसी से पूछते बनता था और न कुछ किए जा रहा था। घर छोड़कर जाने का मन तो बहुत कर रहा था, लेकिन मुझमें गाड़ियों की, रास्तों की इतनी समझ नहीं थी। मेरा मायका किस तरफ था वो तक मुझे पता नहीं था। और अब ऐसा लग रहा था कि शायद इसलिए उन्होंने मुझसे शादी की है, या फिर उनके दिमाग में कुछ और ही है। मैं अब सारे सवालों के जवाब चाहती थी, इसलिए मैंने उनके घर से बाहर जाने के बाद जल्दी जल्दी में सारे काम निपटा लिए और फिर मैं उनके बड़े भाई के घर की ओर निकल पड़ी। लगा कि शायद उनके घर जाकर मेरे कुछ सवालों के जवाब मिल जाएंगे। मैं दोपहर के वक्त घूंघट ओढ़े छुपते छुपाते लोगों से पूछते हुए उनके घर तक जा पहुंची। घर देखकर एक पल तो मुझे विश्वास ही नहीं हुआ कि ये उनके बड़े भाई का घर है। बहुत ज्यादा जर्जर हालत में एक कमरे का मकान था वो। एक तरफ मेरे पति जो इतने अमीर थे, तो दूसरी तरफ उनके खुद के बड़े भाई ऐसी हालत में जी रहे थे। कुछ तो अजीब बात थी। मैंने दरवाजे पर दस्तक दी तो एक औरत दरवाजे में आकर खड़ी हो गई। नाम पूछने पर पता चला कि वही मेरी जेठानी है। उन्होंने भी मुझे पहचाना नहीं, पहचानती भी कैसे, उन्होंने मुझे कभी देखा ही नहीं था। इसलिए मैंने उन्हें अपना परिचय दिया और बताया कि मैं वहां क्यों आई हूं। लेकिन मेरी बात सुनकर पहले तो वो दंग रह गई, थोड़ी हड़बड़ाई भी। मुझे घर के अंदर बुलाने से भी वो डर रही थी। पर जब मैंने उनके सामने हाथ जोड़े, उन्हें मेरी तकलीफों के बारे में बताया, तब उन्होंने मुझे घर के अंदर ले लिया और फिर मुझे पानी पिलाने के बाद कहा, कहो क्या जानना चाहती हो? मैंने उन्हें मेरे साथ हुई हर एक घटना के बारे में बताया, हर एक उस डरावने एहसास को सुनाया। तब उन्होंने मुझे धीरज देते हुए कहा, देखो सच झूठ मैं भी नहीं जानती, जो भी जानती हूं वो या तो लोगों से सुना है या फिर अपने पति से। देवर जी की आपसे पहले 2 शादियां हो चुकी हैं और सुना था कि दोनों ने भी खुदकुशी कर ली थी। पहले पत्नी ने कुएं में कूदकर जान दे दी थी, तो दूसरी वाली ने अपने आप को फांसी लगा ली थी। मैंने मेरे पति के मुंह से एक दो बार यह बात सुनी थी कि देवर जी किसी बुरी ताकत की अमल में है, किसी शैतान की, और वही शैतान उन पर धन दौलत की बरसात करता है। पर कहते हैं ना कि कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। देवर जी ने अपना सब कुछ खोकर ये सब पाया है। कहते हैं कि वो बुरी ताकत हमेशा उनके घर के आसपास मंडराती रहती है। उनके घर जाना तो दूर, गांव के लोग उस घर के पास से भी गुजरने से डरते हैं। वो शैतान, वो चीज क्या है, वो देवर जी के सिवाय कोई नहीं जानता।
और इसलिए हम भी वहां कभी नहीं जाते। एक बार तो इनके मुंह से सुना था कि एक रोज तो वो मरते मरते बचे थे। सुना था कि जिस दिन उनकी दूसरी पत्नी ने फांसी लगा ली थी, उसके ठीक अगले दिन वो अधमरी हालत में रास्ते पर पड़े हुए थे। उनका एक पैर कट चुका था। जब हमारी ये देवर जी को समझा रहे थे, तब बातों बातों में देवर जी ने कहा था कि वो शैतान की किसी इच्छा को पूरा नहीं कर पाए थे और इसलिए उसने उनका एक पैर काटकर उन्हें सजा दी थी। जेठानी जी की बातें सुनकर मुझे कुछ कुछ बातें साफ होने लगी। मतलब जिस परछाई को मैंने कुएं में और जिस लाश को मैंने पेड़ से लटकते हुए देखा था, वो दोनों भी उनकी पहली पत्नियां थी। और जिन दो आंखों को मैं हमेशा देखती आ रही थी, वो और कोई नहीं बल्कि वही शैतान था, जिनकी वो पूजा करते हैं, जिसके लिए वो खाना भेजते हैं। मुझे कुछ कुछ बातें तो समझ में आ गई, लेकिन आगे का अंजाम पता नहीं था। मैं शाम होने से पहले ही वापस घर चली गई। उसी शाम वो एक अनजान औरत को लेकर घर आ गए और मुझे बस इतना कहा कि आज रात ये तुम्हारे साथ रहेगी। अब इस बार उनके दिमाग में क्या चल रहा था पता नहीं, पर ऐसा लगने लगा था कि आगे कुछ बहुत बुरा होने वाला है। उस रात उन्होंने उस औरत को मेरे कमरे में रुकने को कहा। वो जब से घर आई थी चुपचाप थी और मेरे कमरे में आते ही वो एक कोने में जाकर सो गई। सब कुछ शांत होने के बाद मैं उठकर उस औरत के पास चली गई। जैसे ही मैंने उसके शरीर को छुआ तो महसूस हुआ कि वो थरथर कांप रही थी। मैंने उसे सहलाते हुए पूछा, क्या हुआ, इतनी डरी हुई क्यों हो? उसने धीरे से उठते हुए जवाब दिया, पता नहीं, पर एक अनजाना सा डर लग रहा है। मैंने उसे धीरज देते हुए पूछा, वो तुम्हें यहां क्यों लेकर आए हैं? उसने फिर से अपनी गर्दन झुकाते हुए कहा, उनका पता नहीं, पर मुझे पैसों की बहुत जरूरत है। अभी कुछ दिन पहले एक हादसे में मेरे पति की मौत हो गई है, पर इस भले इंसान ने मुझे बहुत सारे पैसे देने का वादा किया है। कहा है कि मुझे बस उनका एक छोटा सा काम करना होगा, एक छोटा सा बलिदान देना होगा। उस औरत की बात सुनकर मुझे इतना तो यकीन हो गया था कि उनके दिमाग में जरूर कुछ बुरा चल रहा है। उसी पल वो थोड़ा दर्द से कराहने लगी। मैंने उसके सर को सहलाते हुए पूछा, क्या हुआ? उसने बताया कि उसके पेट में हल्का हल्का सा दर्द हो रहा है। तब मैंने जब उसके पेट को हाथ लगाया तो मैं हैरान रह गई। तुम तो पेट से हो? हाँ, 3 माह।
3 माह हुए हैं। मैं उस औरत की बात सुनकर खुश भी थी और थोड़ी घबराई हुई भी थी। न जाने उनका दिमाग इस बार कौन सा शैतानी खेल खेलना चाहता था। मैंने उसके बदन पर चादर को सरकाते हुए कहा, अब तुम आराम करो, हम कल बात करेंगे। तब उसने झट से कहा, नहीं, उन्होंने मुझे सुबह होने से पहले ही घर से निकल जाने को कहा है। मुझे उसकी बात समझ नहीं आई। मतलब उन्होंने कहा है कि मुझे रात अकेले कमरे में सोना होगा, वहीं पर बहुत सारे पैसे रखे होंगे और एक चीज मेरे पास आएगी, लेकिन मुझे उससे डरना नहीं है। बिना डरे बिना घबराए बस शांत पड़े रहना है। फिर जब वो चीज कमरे से बाहर चली जाएगी, उसके बाद मुझे सूरज उगने से पहले पैसे लेकर इस घर को छोड़कर जाने को कहा गया है। उस औरत की बातें सुनकर मुझे समझ आ गया कि उनके दिमाग में कितनी गंदगी भरी हुई है। मैं उसे उसी वक्त घर से बाहर ले जाना चाहती थी कि तभी कमरे का दरवाजा खुल गया। वो मेरे कमरे के दरवाजे में खड़े थे। वही भयानक रूप, बड़ी बड़ी आंखें, माथे पर बदन पर हर तरफ किसी तरह की राख लगी हुई थी। अंदर आते ही उन्होंने उस औरत को उनके कमरे में जाने का इशारा किया। वो धीरे से उठकर उनके कमरे की ओर जाने लगी। मैंने पहली बार हिम्मत कर उनसे एक सवाल किया, क्या करना चाहते हो आप उसके साथ? उन्होंने गुस्सैल भरी आंखों से मुझे पलट कर देखा। उनकी आंखों में बिल्कुल वैसी ही चमक थी जैसी मैंने उस रात उस अंधेरे में उन चमकती हुई आंखों में देखी थी। उन पर जरूर शैतान का अमल था। मुझे थोड़ा डर तो लग रहा था, लेकिन मुझमें अब पहले से ज्यादा हिम्मत आ चुकी थी। जैसे ही वो औरत उनके कमरे के अंदर चली गई, उन्होंने बाहर से दरवाजा सिर्फ खींच लिया और वहां की सारी लालटेन की रोशनी को कम कर वो मेरे कमरे में आ गए। अंदर आते ही उसी गंभीर आवाज में उन्होंने मुझसे कहा, तुम चुपचाप सो जाओ, आज रात मैं यहीं सोऊंगा। अब मैं सीधे उनके सामने जाकर खड़ी हो गई और फिर से पूछा, आपने मेरी बात का जवाब नहीं दिया। तब मुझे गुस्से से एक तरफ करते हुए उन्होंने कहा, खैर मनाओ कि मैंने तुम्हें उस कमरे में नहीं भेजा, तुम अभी उस लायक नहीं हो, वरना। उनकी बात सुनकर मैं इतना तो समझ चुकी थी कि आज नहीं तो कल मेरी भी बारी आने वाली है। उन्होंने दरवाजे के अंदर से कुंडी लगा ली और मैं उनकी कही हुई बात पर सोचने लगी। मतलब उस रात घर का पीछे का दरवाजा मैंने नहीं खुला छोड़ा था, वो इन्होंने ही खोला था। और उस रात भी शैतान घर के अंदर आया था, लेकिन शायद उसने मुझे नकार दिया था। मतलब इतने दिनों से वो शैतान छुप छुप कर मुझे ही देख रहा था, अपने गंदे इरादों को अंजाम देने के लिए मौका ढूंढ रहा था।
और इसी वजह से शायद इनकी दोनों पत्नियों ने आत्महत्या कर ली होगी। ये सब सोचकर मेरा दिमाग ठनठनाने लगा था। गुस्से से मेरी सांस तेज चल रही थी। मैंने तय कर लिया कि कुछ भी हो जाए मैं इस गरीब औरत को कुछ भी नहीं होने दूंगी। तभी मुझे बाहर से जोर से चीखने की आवाज आई और उसके बाद रोने की। वो आवाज जरूर उस गरीब औरत की थी। मैंने उठकर सीधे कमरे का दरवाजा खोल दिया। उन्होंने भी तेजी से उठते हुए मुझे पीछे खींच लिया। क्या कर रही हो तुम? मौत से डर नहीं लगता क्या तुम्हें? मैं उनका हाथ झटक कर कमरे से सीधे बाहर चली गई। कभी ना कभी मरना ही है तो आज ही सही। और आगे बढ़ते हुए मैंने जोर से धक्का देकर उनके कमरे का दरवाजा खोल दिया। कमरे में हर तरफ अंधेरा था, लेकिन उस अंधेरे में मुझे वो चमकती हुई दो आंखें दिखाई दी। मुझे सामने देख वो शैतान गुस्से से फुसफुसाने लगा था। वो औरत कांपती हुई उठने की कोशिश कर रही थी शायद। मैं उसकी मदद के लिए अंदर जाती तब तक मेरे पति ने मुझे जोर का धक्का देकर दीवार पर धकेल दिया। मुझे चोट लगी, लेकिन मैं हिम्मत नहीं हारने वाली थी। मैंने उस दीवार पर लटकी हुई लालटेन को लेकर वहीं एक कोने से एक लकड़ी को उठा लिया और वो मुझे कुछ कर पाते उससे पहले मैंने उसे उनके असली पैर पर दे मारा। उन्हें इतना जोर का घाव लगा कि वो नीचे जमीन पर गिर पड़े। उसी वक्त मैं फिर से लालटेन लिए हुए उनके कमरे में दाखिल हुई। इस बार मैंने उस शैतान को नजदीक से और ठीक से देखा। उसका शरीर इंसान जैसा था, लेकिन पूरा लाल लाल था। हाथ पैर किसी मकड़ी की तरह लंबे थे। सारे दांत जानवर की तरह नुकीले थे। चेहरा और हाथ पैर काले थे और आंखें जानवर की तरह अंधेरे में चमक रही थी। मेरे अंदर जाते ही वो शैतान एक झटके में छलांग लगाकर वहां से गायब हो गया। वो औरत वहां पड़े पड़े रो रही थी। उसके बदन के कपड़े फट चुके थे और शरीर पर जगह जगह जख्म बने हुए थे। वहीं उसके करीब बहुत सारे पैसे पड़े हुए थे। मैं उस औरत को सहारा दे पाती तभी पीछे से मेरे पति ने फिर से मुझ पर हमला कर दिया। मौका देखकर वो शैतान उस औरत को घसीटते हुए कमरे से बाहर ले गया। वो औरत अपने आप को बचाने के लिए चीख रही थी, मदद के लिए पुकार रही थी, लेकिन मेरे पति को उस पर जरा सा भी रहम नहीं आया। मैं फिर से पूरी ताकत लगाकर उठकर खड़ी हो गई। इस बार मैंने दोनों हाथों से एक लकड़ी को कसकर पकड़ते हुए फिर से मैंने उनके पैर पर उसी जगह पर वार किया जहां मैंने पहले मारा था। इतना तो मैं जानती थी कि जख्म पर वार हो तो बहुत ज्यादा दर्द होता है। उनके पैर पर मारकर मैं फिर से लालटेन लेकर बाहर की तरफ दौड़ पड़ी।
शैतान उस औरत को खींचते हुए अंधेरे में उस कुएं के अंदर ले जाता, तब तक मैंने उस जलती हुई लालटेन की कांच फोड़कर उसे शैतान की ओर फेंक दिया। लालटेन उसके शरीर पर लगकर नीचे गिर पड़ा और एक जोर की आग भड़क उठी। उसी पल मैंने उस औरत को अपनी तरफ खींच लिया। वो शैतान मुझे मारने के लिए या फिर मुझ पर वार करने के लिए मेरे पीछे दौड़ पड़ा। हम दोनों भी अपनी जान बचाने के लिए घर की तरफ दौड़ रहे थे, पर बीच दरवाजे में मेरा पति हमारा रास्ता रोके हुए खड़ा था। एक तरफ शैतान था जो हमसे काफी दूर था लेकिन तेज था, और एक तरफ मेरा पति। मैं उस औरत को अपने आगे करते हुए और चीखते हुए ही दरवाजे की ओर बढ़ी। मैं जानती थी कि इस हालत में वो मुझे मार सकते हैं, लेकिन वो इस औरत को मारने की गलती नहीं करेंगे, क्योंकि अब वो शैतान की अमानत थी। और जब तक वो उसे मेरे सामने से हटा पाते, मैंने फिर एक बार उनके पैर पर एक जोर का वार कर दिया। पर इस बार मैंने दूसरे पैर पर वार किया था। उस पैर पर जो पैर लकड़ी का था, नकली था। वो नकली पैर एक वार में ही घुटने से अलग हो गया। वो भी अपने आप को संभाल नहीं पाए और उस औरत को सामने से हटाने के चक्कर में वो सीढ़ियों से सीधे बाहर की तरफ नीचे गिर पड़े। मैंने उस औरत को अंदर की तरफ जोर का धक्का दे दिया और मैं भी घर के अंदर कूद पड़ी। घर के अंदर जाते ही मैंने दरवाजा अंदर से बंद कर लिया। हम दोनों की हालत बहुत खराब थी। उस औरत के पेट में बहुत जोरों का दर्द हो रहा था। मैंने सारी खिड़की दरवाजे फिर से जांच लिए और जो खिड़कियां खुली थी उन्हें भी बंद कर दिया। बाद में मैं उस औरत को मेरे कमरे में लेकर चली गई और जितना हो सका उतना उसका ख्याल रखा। उस रात रात भर मुझे उनके चीखने की, चिल्लाने की आवाजें आते रहीं। कुछ वक्त बाद वो सब कुछ शांत भी हो गया। पता नहीं था कि बाहर क्या हुआ है, क्योंकि एक डर तो अभी भी बना हुआ था कि कभी ना कभी तो हमें दरवाजा खोलना पड़ेगा और उस वक्त अगर हम उनके हाथ लग गए तो वो हमें जान से मार डालेंगे। सुबह जब मैंने उनके कमरे में जाकर खिड़की से बाहर झांक कर देखा तो बाहर कोई नहीं था। उनका वो लकड़ी का पैर दूर कुएं के पास टूटी हालत में पड़ा हुआ था और वहीं पास में मांस के लोथड़े पड़े हुए थे। मैंने उनकी अलमारी को खोल कर देखा तो उसमें एक काला सा भद्दा सा सर था जो दिखने में बिल्कुल उस मकड़ी के सर जैसा था। मैंने बाहर जाकर उन मांस के लोथड़ों को उसी कुएं के अंदर फेंक दिया और उसके अगले दिन मैंने उस औरत को पैसे देकर और कुछ कपड़े देकर उसके गांव की ओर रवाना कर दिया।
शांता माँ की कहानी यहां तक थी। दोस्तों, शांता माँ ने जिस औरत की जान बचाई थी ना, वो और कोई नहीं बल्कि मेरी असली माँ थी, और मैं उनकी बेटी शांति, जो उस हादसे के वक्त उनके पेट में पल रही थी। शांता माँ ने मेरी माँ को बचाया, लेकिन उसके बाद वो कहाँ चली गई किसी को कुछ पता नहीं। माँ ने बताया था कि जिस रात वो सब कुछ चल रहा था, वो पूरी रात उन्होंने डर डर कर गुजार ली। दूसरे दिन मेरी माँ की हालत बहुत ज्यादा खराब थी, इसलिए वो दोनों घर के अंदर ही छुपी रही। लेकिन दूसरे दिन रात शैतान फिर से वहां आ गया और उस रात शांति माँ कुछ देर के लिए घर से बाहर चली गई थी। वहां क्या हुआ कुछ पता नहीं, पर माँ का कहना है कि शायद शांता ने उस शैतान से कोई सौदा किया था। जब माँ ने उससे पूछा तब उन्होंने बस इतना जवाब दिया, इंसान तो खत्म हो गया, शैतान अभी बाकी है। और जिस दिन मेरी माँ उस घर को छोड़कर जा रही थी, तब आखिरी बार उन्होंने शांति माँ को अपने हाथ में किसी के सर को लेकर जाते हुए उस कुएं की ओर जाते हुए देखा था। आगे क्या हुआ होगा वो तो माँ को भी पता नहीं है, पर शायद शांता माँ ने उस शैतान को खत्म करने के लिए अपनी बलि दे दी थी। दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी मुझे कमेंट कर कर जरूर बताएं, और अगर आपको मेरी कहानियां पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे चैनल से जुड़े रहे और मुझे ऐसे ही प्यार देते रहे। मैं जल्द ही आपके लिए ऐसी ही डरावनी कहानियां लेकर आऊंगा। तब तक के लिए अलविदा।